सरकार के मंत्री बोलने हैं देश के अंदर आर्थिक मंदी नहीं है लेकिन इसी आर्थिक मंदी पर कॉंग्रेस पार्टी देश के अंदर एक बड़ी रैली करनी जा रही है और इस रैली का नाम दिया है भारत बचाओ रैली के नाम से इसको जाना जाएगा इस मवजूब मेरे से साथ बात करने के लिए मौजूद है कुमारी शैल्जा जो प्रदेश शक्दिश है हर्याने की आई उसे जानते हैं कि इस बैठक का फाइनल नतीज़ क्या रहा प्रदेश भर से पूरे लोग हमारे यहां पर नेतागर नाए उन्होंने बताया हर राजे में क्या स्थिती है और सबकी रिपोर्ट यही है कि जो आर्थिक मंदी नहीं है यह एक आर्थिक एमजेंसी की ओर जा रहा है देश और यह इसलिए है क्योंकि यह भारतिय जनता पार्टी की जो गलत नीतिया रही है नोटमंदी से शुरू होकर अब तक तो यह देश को इस कागार पर ले आया है कि पहली बार ऐसा हुआ कि गरीबी इतनी तेजी से हमारे देश में बढ़ गई है तो इन बातों को देखते हुए और लोगों की आवाज को सुन्ते हुए कॉंगर्स पार्टी तीस तारीख को दिल्ली में रैली करने टारह है लेकिन जब जब दिल्ली में रैली होती है तो सबसे बड़ी जिम्मेधरी होती है तो आपको लगता है रैली में भ्यारी संख्या में भीर जुट पाएगी और लोग इसके अंदर आर्थिक मंदी और बेरुजगारी के मुद्दे पर उससे के साथ शामिल हो पाएंगे? ये मुद्दा ऐसा है जो हरेक नागरिक को चू रहा है गरीब से गरीब इनसान को, किसान को, मजदूर को, हमारे युवाओं को, सब को आप देख रहे हैं दिन प्रति दिन उद्योग बंद होते जा रहे हैं तो हर तरह से हरेक नागरिक आज के दिन दुखी है तो वो अपनी वेदना प्रकट करने के लिए यहां पर आएंगे तूरे भारी संख्या में आएंगे और लोगों में उत्सा है इस राली के प्रति तो ये थी कॉंग्रेस की नेता कुमारी शैल्जा जो पूरी तरह आश्वस्त है उनका कहना है कि रैली के अंदर भारी संख्या में लोग हि सेलेंगे कैमरा में अश्वनी के साथ बिलास वज़री सौराज एक्सप्रेस दिली